दोस्तों नमस्कार, मैं हूं संजीव पाराशर। स्पंदन के द्वितीय अंक में आप सब लोगों का स्वागत है। दोस्तों, पूरे भारत में पूरब से लेकर पश्चिम, उत्तर से लेकर दक्षिण असंख्य मंदिर हैं। ऐसा माना जाता है पूरे भारत में छह लाख अड़तालीस हजार मंदिर हैं, यानी कि करीब करीब एक लाख की आबादी पर तिरपन मंदिर। दोस्तों, हर एक मंदिर अपने आप में इतिहास समेटे है और हर एक मंदिर की एक अपनी अपनी कहानी है। दोस्तों, आज मैं आपको उस मंदिर के बारे में बात कर रहा हूं जो राजस्थान में स्थित है, सीकर से सिर्फ तैंतालीस किलोमीटर दूर खाटू श्याम जी का मंदिर। दोस्तों, इस मंदिर में श्री कृष्ण जी देवता व बर्बरीक का पूजा स्थान है। दोस्तों, ऐसा भी माना जाता है कि यहां पर बर्बरीक जी का कटा हुआ सिर आज भी मौजूद है। दोस्तों, आपके दिमाग में बात चल रही होगी कि बर्बरीक जी कौन थे। दोस्तों, बर, बर्बरीक जी घटोत्कच व मोरवी के बड़े पुत्र थे और ऐसा माना जाता है कि वे बड़े ही पराक्रमी थे। युद्ध में, महाभारत के युद्ध में अगर बर्बरीक जी चाहते तो पूरे महाभारत के युद्ध के सभी योद्धाओं को खत्म कर सकते थे और पूरी दुनिया को अपने तीन तीरों से सत्यानाश सर्वनाश कर सकते थे। यह बात जब श्री कृष्ण जी को पता लगी तो उन्होंने बर्बरीक जी से अपना उनका सिर मांग लिया और ऐसा कहा जाता है कि बर्बरीक जी का कटा हुआ सिर पूरे महाभारत की जो युद्ध था उसका एक जो है वो गवाह था या उसको उन्होंने देखा। सो जब इतनी वीरता वाले पुरुष के बारे में, बर्बरीक जी के बारे में श्री कृष्ण जी ने कहा और श्री कृष्ण जी को उन्होंने अपना सिर दिया, तब से लेकर के श्री कृष्ण जी ने उन्हें कहा कि कलयुग में आप श्याम नाम से जाने जाओगे और इसीलिए इस मंदिर को खाटू श्याम जी का मंदिर कहा जाता है। दोस्तों, मंदिर के बारे में लोगों की इतनी आस्था है और इतनी कथाएं हैं कि खाटू छोटे सी जगह पे, खाटू एक छोटे सी गांव में करीब करीब जब मेला लगता है, फागुन पक्ष की एकादशी के बाद ये मेला स्टार्ट होता है मानिए तो अभी 12 मार्च से ये मेला शुरू हुआ है और 21 मार्च तक चलेगा। इस दरमियान करीब करीब 25 लाख दर्शनार्थी मंदिर का दर्शन करते हैं। प्रशासन द्वारा बहुत सी सुविधाएं इन दर्शनार्थियों को दी जाती हैं और अभी ये मेला जब स्टार्ट हुआ है करीब करीब 25 लाख श्रद्धालुओं के साथ साथ में बहुत ही प्रशासन ने प्रबंध किए हैं। दोस्तों, ये मंदिर इस प्रदेश का, राजस्थान प्रदेश का बहुत ही लोगों के द्वारा बहुत ही ज्यादा जो है वो अनुसरण करने वाला, बहुत ही ज्यादा जो है वो मानने वाला मंदिर है। आप जरूर कभी राजस्थान आए तो खाटू श्याम जी के दर्शन जरूर कीजिएगा। इस अंक में इतना ही, धन्यवाद।